Hello everyone and welcome to class number 32 of Autodesk Maya 2020। So guys, first class में हम लोगों ने देखा कैसे हम लोग एक्स के हेड को unwrap कर सकते हैं। सेकंड क्लास में हम लोगों ने देखा कैसे आप metal portion of the handle you can unwrap. सारे ट्रिक्स भी हम लोगों ने देखे। इतना ज़्यादा हार्ड नहीं था बिकॉज हम लोग थोड़ा सा अगर प्रैक्टिसिंग रखें अच्छे से और सारे टूल्स एंड ऑप्शंस को अगर अच्छे से एक्सप्लोर कर ले तो हम लोग अच्छे से अनरैपिंग कर सकते हैं। तो बेसिक फंडा unwrap का अगर आपको आ जाए तो आप किसी भी कॉम्प्लेक्स ज्योमेट्री को unwrap कर सकते हैं। तो थोड़ा सा लॉजिकल आपको आ, समझना है उस शेप्स को और उसके बाद में आप उसे अनरैपिंग करना इजीली स्टार्ट कर सकते हैं। आज की क्लास में हम लोग यहाँ पे अपने वुडन पोर्शन के हैंडल्स को unwrap करेंगे और देखेंगे कि क्या-क्या डिफिकल्टीज हम लोगों को आ सकती है ऐसे शेप्स को भी unwrap करने में। Alright guys, so hello everyone, welcome to GFX Gyan. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर रोशन। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। ऑलराइट गाइस, सो यहाँ तक हम लोगों ने बेसिकली unwrap कर दिया था। आज हम लोग थोड़ा नीचे के पोर्शंस की तरफ जाएंगे जहाँ पे हम लोग इन हैंडल्स को unwrap करेंगे, ठीक है। Let's see if we face any issues या कुछ डिफिकल्टी हम लोगों को इसे भी unwrap करने में आती है तो उसे कैसे हम लोग टैकल कर सकते हैं। Alright, so let me just select this thing and सबसे पहले तो मैं इसके ऊपर अपना मटीरियल अप्लाई कर देता हूँ and just apply on this one also because इन दोनों को हम लोग unwrap करने वाले हैं। सो यू कैन सी कैसा हमारा मटेरियल इसके ऊपर और टेक्सचर जा रहा है, फ्लो कर रहा है। इसके यूवीज को अगर हम लोग देख ले तो this is what its default UVs look like. इसके भी यूवी को देखें तो ये तो ऑलमोस्ट गायब ही है, कुछ दिखे ही नहीं रहा है। तो let's just select this thing, shift I दबाएंगे एंड चलिए इसे फिक्स करते हैं। तो सबसे पहला तो काम हम लोगों को करना है कि ये एक सिलेंड्रिकल शेप है तो इसे सिलेंड्रिकली हम लोग क्या करेंगे, unwrap करेंगे। Let's go to UV cylindrical mapping and ये हम लोग देख सकते हैं कि इस तरह से हमारा unwrap हो चुका है। Next let's double click this entire edge and इसे हम लोग क्या करेंगे, कट करेंगे बिकॉज रीज़न इज दैट कि ये यहाँ पे होना चाहिए लेकिन सिलेंड्रिकल uh, मैपिंग मारने की वजह से यहाँ पे क्या हो गया, ये शेप कुछ यहाँ पे हम लोगों को मिल जा रहा है। So let's just cut from here and then हम लोग इसे सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पे स्टिच कर देंगे। तो लेट्स जस्ट स्टिच टुगेदर। तो ये ऑलमोस्ट अनरैपिंग तो अच्छा खासा दिख रहा है। सिर्फ हम लोगों को क्या करना है, इसे सिलेक्ट करना है और इसे अनफोल्ड कर देना है। So let's unfold it and ये अनफोल्ड होने के बाद में अच्छा खासा डिसेंट रिजल्ट ही हम लोगों को दे रहा है, ठीक है, ज़्यादा प्रॉब्लम तो नहीं है। So if you want you can keep it like this also, but ऐसा आड़ा टेढ़ा रखने से अच्छा हम लोग इसे स्ट्रेटन कर ले। So let's just straighten this thing. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो शेप है कैसे स्ट्रेटन हो जा रहा है like this. So we can just simply straighten those pieces. यहाँ पे अगर हम लोग एजेस को सिलेक्ट कर लें, let's select this, straighten.
एंड देन उसके बाद अगर हम लोग इन एजेस को सेलेक्ट करके स्ट्रेटन पे क्लिक करें तो यू कैन सी ये भी ऑलमोस्ट ऐसा स्ट्रेट होना स्टार्ट हो जाएंगे। ओके, यहाँ पे थोड़ा सा इश्यूज दे सकता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, हम लोग इसे मैनुअली ऐसा स्ट्रेट कर लेते हैं। तो हर बार आपको ऑटोमेटिक अनरैपिंग से या फिर अनरैपिंग या uv mapping से आपका काम हो जाएगा ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। तो आपको थोड़े बहुत तो मैनुअल अप्रोचेस लेने पड़ेंगे एंड मैनुअली आपको यहाँ पे आके चीज़ों को सेटअप करना पड़ सकता है। तो you can do it like this also and यहाँ पे आप ऐसा इसे स्केल अप करें, ठीक है। And then let just select this all and say unwrap, and यहाँ पे आप यू या वी में करना है, आप उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे अपना सेटअप कर सकते हैं, like so, like this, just try. So ये आपके ऑलमोस्ट unwrap अच्छे तरीके से होने लगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा मैनुअल अप्रोच भी ले रहा हूँ। रीज़न इज़ दैट कि यहाँ पे ऑटोमेटिक हमेशा काम करे, जैसा मैंने बताया कि काम ज़रूरी नहीं है, तो थोड़ा सा मैनुअल अप्रोचेस के साथ आपको काम करना पड़ेगा। So let's straighten this thing. You can see मैं यहाँ पे मैनुअली इन्हें सेट कर रहा हूँ। Let's just select them and try to just like this. Now you can try to unwrap them in certain axis also, जैसे आपको सिर्फ वी एक्सिस में इसे unwrap करना है या सिर्फ आपको इसे यू एक्सिस में इसे unwrap करना है, तो वो भी आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं लाइक दिस। एंड स्ट्रेटन करने के लिए भी आप फिर यहाँ पे ये डिफरेंट टेक्निक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब आप देखेंगे तो ये पूरी तरह से हमारा जो यूवी है, तो एक एक करके आप ट्राई करें, देन उसके बाद में एक स्ट्रेटन स्ट्रेटन। अब आप देखेंगे तो ये हमारा कितने अच्छे तरीके से ये unwrap हो चुका है विदाउट एनी प्रॉब्लम। और हर जगह पे आप देखेंगे नीचे की तरफ भी तो ये कैसा हमारे लेटर्स जो है फ्लो कर रहे हैं प्रॉपरली, तो एक स्ट्रीम जैसा ये प्रॉपरली फ्लो कर रहा है हमारा लाइक दिस। रिप्रेस करके स्मूथ करके भी मैं अगर आपको दिखाऊं तो this is how it is moving. तो ये ऐसा हम लोगों को unwrap हमारा चाहिए था। So this is how it looks like. Now let's just place it. अब हम लोग इसे थर्ड सेट में रखेंगे बिकॉज वन टू में हम लोग ने ऑलरेडी रख लिया है, तो इसे हम लोग यहाँ रखते हैं लाइक दिस। तो ये हो गया हमारा ये वाला portion. Now let's just select this one, इसे भी हम लोगों को unwrap करना है, तो सेम अप्रोच हम लोग ले सकते हैं। तो सिलेक्ट करते हैं इसे, let's go to UV and apply a cylindrical map and you can immediately see कि what is happening.
ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसा ये पूरा का पूरा मैसअप हो चुका है, क्योंकि इसका तो कोई बेसिकली यूवी ही नहीं था और ना ही ये कोई ज्योमेट्री था। इस, इसे हम लोगों ने एक्सट्रूड करके तैयार किया हुआ था ऊपर के शेप से। सो, अब हम लोगों को जो यूवी मिल रहा है वो ऐसा है। So let's just quickly select them and just do an unfold just to check how it goes. तो ये आप देख सकते हैं कैसा अनफोल्ड हो रहा है और किस तरह से ये unwrap हो रहा है, and this is not going as expected. तो अब ये कुछ डिफ़िकल्टीज हम लोगों को यहाँ पे देखनी मिल रही है। तो अब इसको कैसे हम लोग रिजॉल्व करेंगे and how to solve this thing. So let's have some manual approach, because यहाँ पे हम लोगों को कोई कट नहीं मिल रहा है। वी कैन सी दैट यहाँ पे हम लोगों को जो ये चाहिए था, सीम चाहिए था, वो हमारा सीम ड्रॉ नहीं हो रहा है, जिस वजह से तो हम लोग यहाँ पे मैनुअली एक एज सेलेक्ट करेंगे और कट देंगे। Let's select now and now try to unfold it. अब आप देख सकते हैं ये हमारा शेप ओपन हो चुका है। So let's double click here. यहाँ से भी कट करेंगे बिकॉज ये जो पोर्शन है वो यहाँ आने चाहिए। तो let's cut this thing and अब हम लोग क्या करेंगे, इन्हें सिलेक्ट करेंगे ऐसे एंड यहाँ पे आके हम लोग इसे स्टिच कर देंगे। सो, ये हमारा आ चुका है पोर्शन यहाँ पे। लेट्स अनफोल्ड देम। अब हम लोग इसे क्या करेंगे, एक सर्टन एक्सिस में, जैसे वी एक्सिस में हम लोग इसे स्ट्रेटन करते हैं, सॉरी यू एक्सिस में। Let's first just unfold it in certain axis ऐसे। अब आप यहाँ से मैनुअली इसे स्ट्रेटन करने की कोशिश कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया था कि हर बार सारे ऑप्शंस ऑटोमेटिकली काम करें ऐसा ज़रूरी नहीं होगा, तो आपको थोड़ा सा मैनुअल अप्रोच लेके काम करना पड़ सकता है। एंड uh, बाकी के यूवीज़ कैसे होते हैं, अपने पुराने यूवीज़ यानी कि जो उससे कनेक्टिंग एडजेसेंट या पैरेलल uh, जो भी आपके यूवीज़ होते हैं उसको वो देखता है एंड अकॉर्डिंगली उसे unwrap और ओपन अप करने की कोशिश करता है। So you have to make sure that other UVs are also following in the same way. Okay, let's try doing it like this. And ये आप देखेंगे तो अब थोड़ा थोड़ा ये आपको तो प्रॉपरली सब मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो just I am just playing with this thing. तो अनफोल्ड करेंगे वी एक्सिस में एंड देन उसके बाद में स्ट्रेटन करेंगे हम लोग यू, यू यानी कि ये एक्सिस एंड वाई यानी कि ये एक्सिस, वी यानी कि वाई एक्सिस ऊपर की तरफ से, ठीक है। तो like this and let's straighten them.
ऐसा थोड़ा सा आप मैनुअल अप्रोच दे सकते हैं। Then just select them, return. ये हो गया आपके पीस स्ट्रेट, this like so. Okay, तो यहाँ पे अब हमारे ये यूवीज भी कम्प्लीटली स्ट्रेट हो चुके हैं। थ्री प्रेस करके देखिए तो you can see how they are travelling. ये प्रॉपर अब इस तरह से हमारा जो यूवीज है वो ट्रैवल होना स्टार्ट हो चुका है। कहीं कहीं पे कट से लगता है, जस्ट फिक्स दोज इश्यूज। ये सब चेक कर लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। एंड ये अनरैपिंग हमारी हो चुकी है इस पोर्शन की भी, तो इसे भी हम लोग हमारे थर्ड सेक्शन में रख लेंगे, यानी कि इसे भी सेलेक्ट करके मूव करते हैं यहाँ पे, and I just scale it like this. Alright, तो शिफ्ट आई दबाएंगे and if you select this this, ठीक है, ये नीचे चला गया, इसे ऊपर रखना है, ठीक है। अगर कंफ्यूजन हो कि कौन से टेक्सचर सेट में रखना है तो आप यहाँ पे इसे ऑन कर ले, तो ये ज़ीरो थ्री है, ठीक है, एंड ये ज़ीरो टू है, ज़ीरो वन है। तो ज़ीरो वन में हमारा हेड है, इसमें हमारा हैंडल का मेटल पार्ट है, और ये अब हमारा ज़ीरो थ्री में हमारा जो वुडन पोर्शंस है और लेदर वाला हैंडल का पार्ट है वो हमारा यहाँ पे हम लोगों को मिल जा रहा है। If I just select all of them you can see one two three कैसे ये यहाँ पे रखे हुए हम लोगों को मिल जाएंगे, राइट। लाइक दिस। तो ये फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड हमारा सेट हो चुका है रेडी इस तरह से। नेक्स्ट अब हम लोगों को क्या करना है, इस पोर्शन को एंड बाकी के जो छोटे मोटे हमारे पीसेस हैं उन्हें हम लोगों को unwrap करके एक अनदर सेट में रख लेना है। तो ये हमारे चार सेट में हमारा ये सारा का सारा यूवी सेट हो जाएगा। फिर उसके बाद आ, हम लोग इसके टेक्सचरिंग का प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हैं। Alright guys, so I hope आप लोगों को वीडियो आज की पसंद आई रहेगी, वीडियो इंटरेस्टिंग लगी रहेगी। वीडियो पसंद आए, इंटरेस्टिंग लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड अपने फीडबैक्स मुझे दें, कैसी आपको लग रही है हमारी सीरीज़ जो अभी तक हमारी चलती आ रही है, आप लोगों को सारे वीडियोस कैसे लग रहे हैं, ठीक है। एंड जितना हो सके आप लोग वीडियोस को प्लीज़ गाइस पूरा यूट्यूब पे देखें, ना कि डाउनलोड करके सेव करके। Please watch it on YouTube because that will help in increasing my viewer retentionship, ठीक है। तो मेरे व्यूअर्स के रिटेंशन, वॉच टाइम थोड़ा सा इंक्रीज होगा।
और फिर यूट्यूब मेरे वीडियोस को रिकमेंड करेगा दूसरों को, वरना ये वीडियोस रिकमेंड नहीं होंगे और शायद से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे या स्टूडेंट्स होंगे जो शायद से अपना करियर बनाना चाहते हैं बट वो लोग इस अपॉर्चुनिटी को मिस कर दे। तो please watch it on YouTube and don't download it, ठीक है गाइस। तो आज की क्लास में इतना ही, ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक आप लोग प्रैक्टिस करते रहें एंड आप लोग अपने वर्क शेयर करें मुझे इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे। सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे कैसे ज्वाइन करना है, तो प्लीज़ फॉलो कर ले, ज्वाइन कर ले एंड आपके वर्क्स भी मेरे साथ शेयर करते जाए। ऑलराइट, तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग, कीप लर्निंग।